इसके आगे नेक्स पेस देखे पेसरे Pale interes 86 पर इसका फोर्थ पॉइंट देखे उपसर की तरह प्रयोग होने वाले अवयव अब से ब्रयोग कोन से हैं। और उपसख से बने शब्द भी दिये हुए अ का देखी क्या अभाव मतलब अकाल, अटल, अपून, अमर इसके बाद अलप मतलब क्या होते हैं कम, अलपकालीन, अलपजीवी, अलपबुद्धी और अलपःः इसके बाद सहका क्या होते है साथ, सहपाथी, सहगामी, सहकर्मी सहगान इसकी बाद स्व का मतलब होता है अपना स्वाधेश स्वाराज्य स्वतंत्र उपसक शब्द का, उपसक शब्द में कौन-कौन से थे, उपसक के बेट, उपसक के संस्कित के उपसक थे, हिंदी के उपसक थे, और अरभी फार्सी के उपसक थे, और लास्ट में उपसक की तरह प्रयोग होने वाले आव्यव थे, इसके बद प्रत्य में देखे क्या होता है प्रत्य में देखी क्या होता है प्रत्य भी उपसर की तरह ही शब्दान जोते हैं अंतर के वल क्या होता है उपसर्क शब्दों के आरंब में जोड़ते हैं मतलब पहले जोड़ते हैं और प्रत्य शब्दों के अंत में जोड़ते हैं उपसर्क हमेशा शब्दों के पहले उन्हें प्रत्य कहते हैं मतलब जो शब्दान शब्दों की अंत में जुड़कर या तो उनका अर्थ बदल देते हैं या उनके अर्थ में विशेशता ला देते हैं उन्हें क्या कहा जाता है प्रत्य कहा जाता है अब शब्द प्रत्य के भेद देखी प्रत्य के कितने भेद ह वेड़ होते हैं 15 च्रत्य के मूल रूप अर्था धातु करतिया क्रिया के मूल रूप नए शब्दों का निर्मार करते हैं जह से लिखना है अन्तक्राों मिलग्ड़ करें निर्मार करें चीछ फिर सकती है बूठ के उधारन देखिए क्वेश्व के बहुंअ अचा होगrome्जाल रोज इसके बान कोотबएंगे जेट देवर महतर मतलब जेठानी देवरानी महतरानी और इला का क्या बनेगा चमक सुर बर्फ से कहने बनेगा चमकीला सुरीला बर्फीला अब कार का देगी कैसे बनेगा कथा नाटक चित्र मतलब कथाकार नाटककार और चित्रकार इसके बाद दुकानदार, इमानदार, चोकीदार, अब पन का देखे, बच्चा, लड़का, और कालापन, वहां का क्या बन जाएगा, पाँच, सातवा, दसवा, इसके बद वाला का क्या बनेगा, रिख्षा, चाए, अखबार, तो रिख्षा वाला, चाए वाला, अब आपउआगा, तम का क्या बनेगा श्रेष्ट महा उच्छ तुम अधर श्रेष्ट तम बन जाएगा महांतम बन जाएगा उच्छ तम बन जाएगा तुवागा क्या बनेगा कवी अमर का कवित्व पंडित्व और अमरत्व नीग क्या बनेगा गोप आदर पूज तो गोप नी या आदर नी पूज़ने का क्या बनेगा गोर शक्ति रेगा कैसे बनाएंगे इसके बार एक क्या बनेगा समाज घ्क धरं दिन सामाज एक धार्मिक दैने्निक ये बन जाये गा एक मतलब एक प्रत्य जोड़ इसमें इन नमक रंग शौक तो इसका नमकीन रंगीन शौक इन यह सब क्या है प्रत्य औधारण है रहीं शब्दों के अंत में जुड़कर शाइसे प्रत्य लगा कर अपनने शब्द बना रहें जैसे बनाया थे हमने last में इसको जोड़ा गया है ठीके इसी के साथ ही ये chapter 17 completely ह होता है इसकी exercise और questions इसकी photo में आपको send कर रहे हूं